आख्री में उआ हुआ, वो भी अच्छा लगा, क्योंकि हुआ और पहले निकल आए, वो थोड़ा सा मेरे लिए अच्छा नहीं था क्योंकि मैं और अच्छा खेल सकती थी वहाँ पर तो , बथ मुझे ऐसा लगा कि ठीक है, हुआ भी है तो वो बाहर के लोगों से नहीं हुआ, सिर्फ अंदर के लोगों से हुआ है, जो मैं इसे फाइट कर रहे थे। तो मुझे ऐसा लगा, ठीक है, वो घरवालों का ऐसा था उस वक्त, तो मैंने ज्यादा माइड नहीं किया, बट मुझे डैफिनिटी सना को होना चाहिए था। राइडर को, तो मैंने एक जवाब दिया, मैं तेलका को डालना चाहूंगी, क्योंकि वो कुछ कर नहीं रहा है, और जब घर का मैटर होता है, एक घर में पांच मेमर हैं, तीन का पॉइंट फ्यू उधर हैं, और दो की पॉइंट फ्यू इधर हैं, तो फिर वो घर का मैटर नहीं है, क्योंकि वो तीन के ही तरफ जाएगा, तो मैं उस गेम में अपनी ही घर के जो सोते रहते थी घर में, मैं उनको ही डालना चाहती थी, बट ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि वो गेम ही ऐसा है, कि आप तीन हो, तो तीन का ही माना जाएगा, दो का नहीं माना जाएगा, त In fact, बहुत सारी लोग भी ऐसे मुझे लगता है कि नहीं मेरा कभी विकी से conversation नहीं हुआ, बातचीत भी नहीं हुआ, तब भी मैं इसको क्यों कर रही हूँ, क्योंकि उस game में वो suitable है, अंकिता भी है, तो ऐसा नहीं है कि मतलब मैं as a point of view देख रही थी, मैं उस game के साफ से देख नहीं करते हैं, वो सोने के लाबा उनके पास कोई काम नहीं था, या तो फिर उनके दिमाख में plotting चल रही होती थी, plotting घर में वैटके चला रहे हैं, बाहर निकल के देखो कि कौन क्या है, कैसे अपने movement ले रहा है, चीजों में, कैसे वो अपने आपको modify कर रहा है, तो उस ची को यहीं मतलब बीच में खड़ा किया गया और वोट करना था घरवालों का, तो आपको क्या लगता है, सना ने गर में ऐसा लोगों साथ बांड बनाया था, जो लोगों ने उन्हें चुना, आपको लिए ऐसा बांड नहीं बनाया, सब को यह भी पता था, कि मैं फाइट करत करने के लिए, और सना तो बिलकुल भी नहीं आ सकती. क्योंकि वो एक एक चीज बहुत जादा बारिक सी देखते हैं, तो आपने देखा भी होगा, जब वो दिमाग के घर में गई है, तो उसका जो पॉइंटर फ्यू था, वो चेंज हो गया है, क्यूंकि उसको पता था, कि अब मैं छेडने वाली हूँ, क्योंकि पहले दिमाग के घर में मैं थी, तो मुझे काम के लिए मुझे आराम से, शांती से काम कराना पड़ रहा था, तो मैंने बोला भी था, जब वो लोग उस घर में गए, तो मैंने टॉर्चर करना चालू किया, कि दिमाग वाले घर है, अब कैसे स्टार्ट करेंगे चीजे, तो वो शांत हो रही थी, और वो आराम से काम करना स्टार्ट कर दिया था, उसने, कोई भी चीज के लिए आई थिंग आप देखोगी, तो दिमाग के घर में पहुँचने के बाद, उसका एक भी जाधा तर फाइट बहुत कम हुआ है, उससे पहले वो फाइट कर रही थी, तो साना ने अग जाओ उनके, नहीं, वो ऐसा नहीं है, बिलकुल भी नहीं है, वो गलत उसका स्टेटमेंट था, क्योंकि वो खुद कुछ नहीं कर रही थी, तो उसको ऐसा लगा कि बिग बॉस ने हम लोगों के साथ गलत किया है, मैं भी उसी घर में थी, मुझे तो बिलकुल भी नहीं आज भी मैं निकल के आई, यो मेरा टोन बैसा ही है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है, जब मनस्थी यहां आने वाली थी शोन, उन्हें मना चाओं आपको मसला बुलाया लिया, और अब इस वीकेंड के वार पे, आपके अलिमिनेशन वर उनकी एंट्री भी है तो वाल काई, इस पे आपका क्या कहना थे, प्रीप्लांट लिया, कुछ ऐसा हो नहीं है, मुझे तो ऐसा नहीं लगता, in fact, मेरी वोटिंग ज्यादा होती, तो मैं भी तो वहीं होती न, तो मैं ऐसे कैसे जज्जमेंट कर डूँ कि नहीं, उनको डाल है, मुझे निकाला है, ऐसा जज्जमेंट मेरे लिए तो सही नहीं है, सुमी यह जाना चाहेंगे, खांजादी इनेशल देश के अगर बात करो, खांजादी कुछ-कुछ बातों को बहुत बहुत हो जाती है, तो तभी आप उनकी फ्रेंड जाहा गते ही, बट कुछ दिनों के बाद आप चेंज कर दिया, आपकी फ्रेंड जोन होता है, आप मिक्स नहीं कर सकते हो किसी चीज को, तो मेरा जो फ्रेंड जोन था, उस सिर्फ था ही, जब काम करवाने की बारी आई थी, क्योंकि घर चेंज हुए थे, एक दूसरे के, तो मुझे ऐसा लगा, अब वो मेर का टन है काम करवाने का, क्योंकि पहले खांजादी काम नहीं कर रही थी, तब मैं ऐसे प्यार से, आपने देखा भी होगा, रात में मैं बारा बजे, एक बजे मैं उसको समझा रही हूँ, in fact, दो तीन बार मैं ने रात में भी उसको समझाया कि आप शान्त हो के काम करो, ठी वो कर देती थी, बट मेरा और उसका ऐसा नहीं है कि हाँ, दोस्ती में ऐसा impact आया था, आपने देखा भी होगा, उसने बोला भी तू कल गुसा क्यों हो रही थी, मैंने का हो रही थी, क्योंकि तूने बोलके गई थी, ज़डू नहीं लगेगा, मैंने का ज़डू तो लगे थी, तो मैंने का अब खानजादी काम करेगी, क्योंकि ओलिडी मैं हूं उसके सामने, तो ऐसा हुआ था, तो पहले मुनावर की बात करती, उसको चुचंदर कहा, क्योंकि वो इतना openly नहीं खेल रहा है, या या वो aggression level उसका नहीं देख रहा है, क्योंकि वो बहुत कामली, य क्योंकि एक इंसान है, नॉमिनेशन से डर रहा है, वो इतना ही strong था, तो अपने आपको save क्यों किया था, जब उसको पता था, क्योंकि मैं तो strong हूँ, मैं तो नहीं जाओंगा इस Big Boss के house से, वो अपने आपको winner बोलता है, तो save करने की जब बारी आई, तो उसने सबसे पहले तो अपने आपको ही किया, क्योंकि मुनावर को भी तो हमने nomination में डाला हुआ था, तो जब उसको changing करने के लिए बोला, तो उसने अपने आपको save कर लिया, तो कहां से वो strong हूँआ? तो रूमेट का भी decision था? मुझे सब के आगे हाथ जोड़के काम करना पड़ेगा, वो तो नहीं हो सकता, जो खेलूँगी तो पहे अच्छे से खेलूँगी, यही चीज सना ने उल्टी करी, पहले अराम से खेल रही थी, पर जैसी nomination में आई, वो शक्तर real face दिखा रही है, नहीं, actually में वो in fact इतनी media ह मैं आपको बोलना चाहूँगी, वो लड़की बहुत soft है, और वो ऐसा नहीं है, हम लोगों, जैसे मैं हूँ, मेरी जैसी personality की नहीं है, उस गेम के लिए भी नहीं है, बट वो चली गई है, तो मुझे ऐसा लगा, मैंने उसको दो-तीन वार बोला भी जब nomination आया, तो जैसे व हमारे पास भी आयेगा ना, वो चीज है, तो पर वो तीन दिन का ऐसा था कि विकी भहिया हमारे, विकी भहिया के पास जाती है मैडम, क्योंकि उनकी friend थी वो, तो अब क्या करेंगे, ऐसे हो गया, उसने का देखो अपके पास तीन दिन है, और तीन दिन में आपको कुछ तो ऐसा दिखाना है, जिससे आप बच जाओ, तो अब मैं तो पहले से ही थी, स्टार्टिंग से ही मेरा नेचर ऐसा था, तो वो इरेटेट करने लगी, क्योंकि सेम बेड़ था, आप बिलीव नहीं करो कि बहुत सारी ऐसी चीजे की, मैं नहीं बता सकती, जिसके कारण मैं कि आप ऐसा मत करो, क्योंकि मैं बहुत जादा, मुझे क्लीन चीजे बहुत पसंद हैं, बट वो नहीं मानती थी, उन्होंने बहुत सारी चीजे करी और इनफेक्ट मैंने रूमेट में और भी लड़के लड़कियां थे, मैंने उनसों भी बोला, मैंने ये मान नहीं रही है तब मेरा उनसे जगडे का टॉपिक आया, काफी सारी विक्ट को इस घर का बाश्चर माइंड बोल रहे हैं, जीजे का मास्टर माइंड बोल रहे हैं, जो चुपके काम कर रहा हो, वो खुलके हैं, एक दूसरे में इन्जॉई कर रहे हैं, कुछ घर में ऐसा चैल वैल नहीं होता है, तो कहते हैं, जागो, कुछ करो, क्यों सो रहे हो, तो वो मास्टर माइंड नहीं होता, मास्टर माइंड अलग होता है, तो मास्टर माइंड बोलूँगी, तो मुनावर का मास्टर माइंड है, वो पीछे से भी लोगों के लिए प्लैनिंग कर रहा होता है, और दू बट मैं अभिशेक की तरफ से इतना बोलना चाहूंगी, वो फेक नहीं है, वो जगडे में फेक कर सकता है, वो रिलेशन्शिप में फेक नहीं है. सोनिया राशली जानना चाहेंगे, जिस तरह एपिसोड में पुरानी कच जो भी इते, और सदस्यों का नाम लिया गया था, जिसे आसम रिया जाने सिज्टा का नाम लिया था, तो आपको क्या लगता है कि कौन से इसे सदस्य हैं जो पहले से प्लाइनिंग करके आए हैं, जो अच्छे सभी सांथ तरीके से खिर रहे हैं, बाद में अपने साइड प्रम गरूप दिखाएं, आपको क्या लगता है, कौन से इसे सदस्य हैं? मुझे ऐसा लगता है, कभी-कभी अभिशेक अच्छा है, बट वो पैटन अपना रहा है, पैटन बोलें तो पुराना पैटन अपना रहा है, पुराना पैटन बोलें तो बिग बॉस ने एक बात भी बोली है, कि अब वो बिग बॉस नहीं है, जो पहले था, ठीक है, तो अ मुझे ऐसा लगता है कि उसको अपनी personality से खेलना चाहिए ना कि किसी और की personality से. आप रहे जैने किसकी साथ bond अचा रहा और किसे मिलना चाहिए और किसे लिगए? मैं खांजादी से मिलना चाहूंगी. बस और तो विक्की से भी मेरा इतना नहीं था. बट अंकिता से था और एशर रिया से भी था मतलब सबसे एक्वली था मेरा ऐसा ऐसा नहीं था कि पर्टिकुलर मैं गेम के चकर मैं नॉमिनेशन के डर के मारे सबसे गुरूब बनाओ ऐसा मेरा नहीं था किden लो किस सता हुआयए मारे रिएक जरो जर्सपार कें साह्व शमूडल पसके नहीं था हyas प्रव शमूडल नहीं चो नहीं चाहिए जुगा ऑजिने समय हमें भी लेने दूले हैं